Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएँगे बहुत ही Healthy Recipe, मूंगफली और तिल के बहुत ही हेल्दी से लड्डू बनाएँगे हम, जो आप सर्दियों में बना के खा सकते हैं। तो चलिए, तो इसके लिए मैंने वन बाउल ऑफ peanuts ले लिए हैं और ये कच्ची मूंगफलियाँ हैं। तो अब हम इनको सेकेंगे। इसको हम मीडियम और फुल फ्लेम पे बीच बीच में फुल करके इनको अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। इनका कलर भी ब्राउन होने लग गया, आप देख सकते हैं। तो तब तक हम इन्हें भुनेंगे। तो भुन चुकी है, अब हम अपनी मूंगफलियाँ निकाल लेते हैं। तो इनको रूम टेम्परेचर पे होने के बाद हम इनके छिलके हटा लेंगे सारी मूंगफलियों के ऐसे करके। अब हम तिल ले लेंगे। तो जितनी मूंगफलियाँ लिए उनका आधे हमें तिल लेने हैं। तो मैंने हाफ बाउल तिल ले लिया है। तिल को भी हम सेक लेते हैं। तिल बहुत ही जल्दी सिक जाते हैं, तो तिल को हम लो पे ही सेकेंगे, नहीं जा तो ये जल सकते हैं। और रेगुलर तिल को हिलाते रहेंगे। तो तिल का कलर भी ब्राउन हो चुका है, तिल भी हमारे सिक चुके हैं, तो तिल निकाल लेते हैं हम। अब हम सेकेंगे अलसी। तो ये जितना हमने तिल लिया है उसका हाफ हमें ये लेना है। तो अलसी अब सेक लेते हैं। अलसी का कलर लाइट ब्राउन हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा, डार्क डार्क। तब तक हम इसे सेकना है और लो पे ही सेकना है। अलसी भी बहुत जल्दी सिक जाती है। तो जितनी हमने मूंगफलियाँ ली है उसका आधा हमें तिल लेना है और उसका भी आधा हम अलसी लेंगे। तो अलसी भी सिक चुकी है, अलसी भी निकाल लेते हैं अब हम। तो peanuts मैंने सारे छिलके हटा लिए हैं इनके। अब हम इनको तिल के अंदर मिक्स कर लेंगे और अलसी भी इसी में ऐड कर लेंगे। इन सबको हम ठंडा होने के बाद ही मिलाएँगे। और वन बाउल ऑफ गुड़ मैंने ऐड किया है। जितनी मूंगफलियाँ लेंगे उतना बाउल हमें गुड़ लेना है। इससे मीठा अच्छा खासा हो जाता है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। मिक्स हो गया है तो अब हम इसमें जार में डाल लेंगे और इनको बारीक कर लेंगे। थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे पीस लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि सबका पेस्ट बना लिया है मैंने, सबको अच्छे से ग्राइंड कर लिया था। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसके लड्डू बना लेंगे छोटे-छोटे से। और ये हम इनको एक महीने तक स्टोर भी करके रख सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और हेल्दी तो बहुत ही ज़्यादा है ये। तो आप भी बनाइए, ट्राई कीजिए और आपके रिव्यू मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। तो तैयार है हमारे सारे लड्डू बनके। अब हम इन्हें एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते, इनका टेस्ट भी चेंज नहीं होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ और रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।